कौन करेगा फिल्म में सिनेमेटोग्राफी का काम सलमान ने एच से पहले किया अजय की फिल्म का टीजर शेयर हेलो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वाकत करता हूँ बॉलिग्राइड स्टूडियोज के फिल्म एक लियारे में तेरे नाम मुवी सलमान खान के करियर की वन ओफ दे वेस्ट मुवी थी अब मेकर्स ने इस मुवी के सक्सेस्फुल होने के बाद तेरे नाम टू की तैयारी कर रहे हैं तेरे नाम टू मुवी तो हजार तैस में देखने को मिल सकती है वहीं सलमान की एक और फिल्म मजदार टू की भी अनाउंसमेंट हो चुकी है और मेकर्स इस मुवी की भी तैयारी में लगे हुए हैं अगर ये दोनों साथ में देखने को मिलेगी तो ये मुवी मजदार टू से टकरा सकती है और हो सकता है तेरे नाम टू मुवी इसके सामने ना चल पाए कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये मजदार मुवी तो एक्टर्स और स्टोरी की वज़े से फ्लोप हो गई थी लेकिन अब मेकर्स ने मजदार टू में अच्छे एक्टर्स को कस्ट करने का सोचा है इतना ही नहीं इस बार इसकी मुवी की स्टोरी भी काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है लेकिन वही तेरे नाम का क्रेज भी कुछ कम नहीं है वैल कुछ भी हो सकता है ये तो मुवी रिलीज होने के बाद ही बता चलेगा तेरे नाम टू मूवी के डारेक्टर सतीश कोसिख है फिल्म के एनॉंसमेंट काफी पहले करती गई है लेकिन अभी इस फिल्म की शूटिंग स्टार्ट नहीं हुई है उनका कहना है कि एक बार सलमान अपनी बाकी फिल्म की शूटिंग खत्म कर लें तभी इस मूवी की सिनेमेटाफर रहें और डैरेक्टर हैं इन्होंने कई लेंग विजीजिव की फिल्म्स जैसे तमिल, मल्यालम, तेल हुगू बार इद में हमें शायद ही भाइजान की कोई मूवी देखने को मिलेगी इसलिए सलमान ने इस बार अज़ेवगन की मूवी को सपोर्ट किया है जो ईद के मौके पर रिलीज होगी उस फिल्म का नाम है रनवे 34 इस फिल्म में हमें आज़े देवगन के साथ अमीता बच्चन भी देखने को मिलने वाले हैं हाल ही में सलमान ने इस मौवी का टीजर शेर किया और अपने फैंस से रिक्वेस्ट की कि वो लोग ये मौवी इस ईद पर जरूर देखें रनवे 34 2015 के जेट एरवेज दोहा काची फ्लाइट के ऊपर बेजड है और ये मौवी एक रियल लाइफ स्टोरी है ये मौवी हमें 29 अपरेल 2022 को देखने को मिलेगी ये मौवी काफे इंस्पाइरिंग होने वाली है well we wish the best to each team member and may this movie will be blockbuster if you like it then share it and comment on it and please don't forget to subscribe our bollygarde studios thank you